और अब खबरों में आगे बढ़ लेते हैं खबर दिल्ली से और बात किसानों की किसानों के दिल्ली कूच के बीच आज बैठक होगी केंद्र सरकार और किसान नेताओं के बीच में ये बैठक होगी चंडी गड़ में गुरुवार को श्वाम पांच बज़े ये बैठक होगी बैठक में केंद्रिय मंत्री अर्जुन मुंडा मौजूद रहेंगे बैठक में प्यूश गोयल नित्यानंद राय भी मौजूद रहेंगे तो क्योंकि किसान लगतार अपनी मांगो को लेकर सडकों पर उत्रे हुए हैं वो तस्वीर भी आपने देखी होगी शंबू बॉडर की तस्वीर आपने देखी होगी कि किस प्रकार से किसानों ने हूच किया और किसानों के उपर आसु गैस के गोले चोड़े गए उससे पहले याने की आंदोलन से पहले साड़े पाँच घंटे तक बैठक हुई दो राउंड की बैठक हुई थी और उस बैठक में कुछ मुद्दो पर सहमती बन गई थी कुछ मुद्दो पर सहमती नहीं बन पाई थी अब जो है कि केंद्रिय सरकार और किसान नेताओं के बीच में एक बार फिर से बैठक होगी किसानों को समझाने का प्रयास सरकार की ओर से किया जाएगा चंडीगर में गुरुवार को शाम पांच बजे बैठक होगी समय निर्धारित कर दिया गया है दिन निर्धारित कर दिया गया है तारिक निर्धारित कर दी गई है और केंद्रिय कृष्वी मंतरी अर्जुन मुंडा और केंद्रिय वारिज्य मंतरी प्यूश गोयल जो है किस बैटक में मौजूद रहेंगे और केंद्रिय ग्री राज्य म रहा है कि हम किसानों से बात करने के लिए तयार है और इस समस्या का समधान जो है वो बातचीत के जरीए ही निकाला जा सकता है इस प्रकार से सडकों पर उतर कर किसी भी समस्या का जो हल है और वो नहीं संभव है ऐसे में किसानों को भी समझना चाहिए कि जिस प्रकार की वो मा पुष्टिवारी लाइफ जोड़ चुके हैं प्यूश आज की क्या इस्तिती देख पा रहे हैं क्योंकि लगतार किसानों को शंबू वाडर पर तो रोग दिया गया है लेकिन फिर से एक बार बादशीत का दौर शुरू होगा बिल्कुल आज करीब साम पांच बजे के आसपास केंदरी मंत्री जो की प्यूश गोयल अरजुन मंडा और कहीं नित्यानन राय के साथ किसान संगठनों के नेताओं की एक बड़ी बैटक चंडिगण में होने जा रही है हाला कि किसानों का कहना है कि हम सरकार के साथ वारता करने के लिए तैयार हैं लेकिन सरकार क्यों जान बूज कर हम पर आसुगैस के गोले दाग रही है इसके साथी करीब 13 ऐसी मांगे किसानों की है जिन पर सरकार से वो चर्चा चाहते हैं लेकिन सोर्चस के आवाले जिन जानकारी मिल रही है कि 9 से 10 मांगों पर कहीं ने कहीं लगबग लगबग सहमती बन गई है इस वक्त आपको एक तस्वीर दिखा दे कि अभी भी एतिहातन यहाँ पे पूरी तरीके से गाजीपूर बॉर्डर के अगर हम बात करें तो एतिहातन अभी भी बैरिकेटिंग लगाई गई है इसके साथ ही कंटेनर्स भी रखे गए हैं और तमाम जो पुलिस के जवान है उत पायार किये गए क्योंकि इससे पहले जब दो बैठक हुई थी वो दो बैठक बे नतीजा रही आज की बैठक में ऐसा क्या कुछ एडिशनल एड किया गया है जिसे की लग रहा है सरकार को कि किसान मानेंगी या फिर किसानों को समझाया जा सकता है दिखिए जो दो बैठक हुई है उसमें करीब 13 मांगे थी और जब तक बैठक नहीं हो जाती है तब तक किसी भी तरीके से ये कह देना कि कौन-कौन विश्यों पर चर्चा होगी क्योंकि तीन विश्यों पर खास्तोर पेज फसा हुआ है इसके साथी पूरी तरीके से कर्जमाफी को लेकर भी पेज फसा हुआ है किसान चाहते हैं कि पूरी जो कर्जमाफी है वो कहीने कही सरकार की ओर से किया जाए सबसे बड़ी बात है कि सरकार अपने अस्तर पर तमाम तैयारिया करते हैं इसके साथ ही तमाम योजनाय बनाती हैं अगर करज माफी करनी है तो सरकार के पास भी कई मुश्किले खड़ी हो सकती हैं और यही कारण है कि तीन मुद्दों पर अभी भी पेच फसा हुआ है और किसान संगतनों के निताओं को मनाया जा सके चुकि आपने पहले दोर की बैठक में देखा था पूरी तरीके से वह बेनतीजा रही दूसरे दोर की जब बैठक होई तो करीब 9-10 मांगों पर सहमती लगभग-लगभग सरकार और किसानों के बीच बन गए थी ऐसे में अब त किसरी बैठक होगी तब देखने वाली बात होगी कि सरकार की और से क्या कुछ कहा जाता है तो कि सरकार ने भी फुल प्रोप तैयारी की है कि किस तरीके से किसान संगठन के नताओं को मनाया जा सके खास्तोर पर MSP कानून को जिस तरीके से किसान मांग कर रहे हैं कि उस पर एक नए क्रिसी कानून वापस पहली किसान प्रदर्शन के दौरान लिये गए थे उसके बाद जो वादे जो कमेटी बनाई गए थी जो वादे किये गए थे उस पर सरकार जो है वो खरी नहीं उतरी है उन वादों को पूरी तरीके से पूरा किया जाए ऐसे में सरकार की यही कोश तो निश्यत रूप से किसान जो है वो दिल्ली बाॉडर तक आ सकते हैं ऐसी भी ऐसा भी जो संदे हैं वह प्रिसाशनी काधिकारी ओक है और यही कारण है दिल्ली के बॉडरों को पूरी तरीके से खास्तों पर टिकरी बॉडर के घरम बात करें तो चिमेंट के जरिये पूरी साथ जुनने के लिए